तो हम लोग करेंगे अभी आरटीपी नवंबर 2019 एग्जाम्स के पहले जो इंस्टीट्यूट ने रिवीजन टेस्ट पेपर इशू किया था उसके वाले क्वेश्चंस। आपके एग्जाम्स के पहले आपको कुछ चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी। आपने स्टडी मटेरियल कर लिया, पास 3-4 साल का पेपर कर लिया, पास 3-4 साल का आपने आरटीपी कर लिया, मॉडल टेस्ट पेपर कर लिया, काफ़ी है, right. So let us start. Answer to question number 1. Material costing का क्वेश्चन है। क्या लिखा है? HBL Limited produces product M which is a quarterly demand of 20,000, तो एनुअल डिमांड हो गया 80,000, ठीक है। अभी each product requires 3 kg and 4 kg of X and Y. Material X is supplied by a local supplier and can be procured at factory store at any time, hence no need to keep inventory for material X. मतलब मटेरियल X का इन्वेंट्री लेने का दरकार नहीं है क्योंकि अपने just in time approach follow करते हैं। इसका मतलब इसका होल्डिंग कॉस्ट will be zero, मतलब जब चाहिए तब आपको मिल जाएगा, एकदम गेट के बाहर ही ये रॉ मटेरियल मिलता है। मटेरियल वाई लोकली अवेलेबल नहीं है तो उसको आपको बाहर से खरीदना पड़ेगा। Is required to be purchase from other states in a specifically design truck जिसका कैपेसिटी है 10 टन। 10 टन मतलब 10,000 किलो का एक ट्रक हो गया। 1 ton is 1000 ton, 1000 kilo kg, 1 ton is 1000 kg, तो 10 टन ट्रक मतलब 10,000 kg का माल एक ट्रक में आएगा, ठीक है। Cost and other information related with the material are as follows. Purchase price excluding GST, तो GST का रेट 18% दिया हुआ है। Freight per trip irrespective of quantity, मतलब 10 टन माल आए, 5 टन माल आए, 4 टन माल आए, आपको 28,000 रुपया देना पड़ेगा। Loss of materials in transit is 2% and loss in process is 5%. Asterisk mark नीचे दिया हुआ है, दोनों ही परचेज क्वांटिटी पे है। Company has to pay 15% per annum to bank for cash credit facility. जब आप रॉ मटेरियल खरीदेंगे तो आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, राइट, उसी को तो होल्डिंग कॉस्ट बोलते हैं ना। तो यहाँ पे होल्डिंग कॉस्ट is 15% per annum.
और इनपुट क्रेडिट मिलेगा जीएसटी का, इसका मतलब GST will not be added to the purchase price, right. अगर आपको कोई भी चीज़ का क्रेडिट मिलता है तो वो आपका परचेज कॉस्ट में ऐड नहीं होगा, अगर क्रेडिट नहीं मिलेगा तो ही आपका परचेज कॉस्ट में ऐड होगा। सबसे पहला बात अपने को बोला है cost per KG of material X and Y निकालो, एंड फिर बोला है economic order quantity of both the materials निकालो। तो सर मटेरियल एक्स का तो EOQ आएगा नहीं ना, क्योंकि फैक्ट्री गेट के बाहर ही है, जब जितना चाहिए, तो जस्ट इन टाइम अप्रोच के केस में अपने EOQ model नहीं लगाएंगे। तो जो पार्ट 2 है that is purely meant for material Y, ठीक है, is that fine? सो पहले पार्ट 1 करते हैं हम लोग, एक्स वाई। पहले बताइए रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड कितना है, 80,000 डिमांड है, 3 kg करके चाहिए, that comes to 2,40,000 kg। 80,000 production करना है, ठीक है, is that fine, right? Now इतना चाहिए इफेक्टिवली अपने को इतना चाहिए, बट हमारा लॉसेस भी हुआ है, so quantity to be purchased, right, quantity to be purchased बताइए पहला केस में देखो 4% का लॉस है और दूसरा केस में 2 और 5 दोनों ही परचेज क्वांटिटी पे है, तो इसका मतलब 2,40,000 is 96% and यहाँ पे 3,20,000 is 93%। और कैसे होगा? क्योंकि परचेज क्वांटिटी में अगर 4% यहाँ लॉस है, 7% वहाँ लॉस है, मतलब this is 93% of purchase quantity. कितना आ रहा है? 2,40,000 डिवाइडेड बाय 96%, बोलिए how much? 2,50,000 kg and this will be 3,20,000 divide by 344086 kg। Done. अभी अपने को ये पता चल गया, right? What is the purchase price, बोलो पर केजी कितना करके है? 140 रुपया, 660 रुपया। Total purchase price that will be A into, sorry, B into C, right? That will be purely B into C, है ना? पूरा B into C आएगा। हमने कितना क्वांटिटी खरीदा है इनटू रेट, तो 2.5 lakh into 14, that comes to 140। कितना आ रहा है बोलो? 3 करोड़ 50 लाख।
रुपीज 3 करोड़ 50 लाख। यहाँ पे है 344086 into 640, 220, 22 crore 2,15,040, 22 crore 2,15,040। भाड़ा लगेगा, हाँ या ना? पहले तो हमने बैक कैलकुलेशन करके परचेज क्वांटिटी निकाल लिया, राइट? तो ये मेरा टोटल परचेज प्राइस आ गया। फ्रेट ऐड करो, तो फ्रेट ऐड कैसे होगा? इसमें तो होगा नहीं, बोले कितना आएगा? 9 लाख। कैसे आया बोलो? 344086 डिवाइडेड बाई 10,000 kg एक लॉरी में इंटू 28,000 ट्रिप का है। तो ध्यान से सुनना, 344086 into 28, 344086 divided by 10,000. So that comes to 34.4, but it will be assumed as 35 trucks because I have already told you part को भी एक ट्रक माना जाएगा। तो 35 into 28,000, so that comes to 9,80,000. So total purchase cost 3 crore 50 lakh and this is 220215040 plus 9 lakh 80, 221195040, बहुत रुपया होता है, 22 करोड़ 11 लाख 95,040। EFG Cost per kg that will be F divided by A. Cost per kg निकालते वक्त तो जो कंजम्पशन हुआ उसके बेसिस पे हमारा इफेक्टिव कॉस्ट क्या आ रहा है, तो आप लोग देखेंगे due to loss and freight मेरा कॉस्ट पर केजी जो है, प्राइस पर केजी वो ज़्यादा आ रहा है इफेक्टिव कॉस्ट, क्योंकि लॉसेस के कारण हमको पैसा ज़्यादा का देना पड़ रहा है बट प्रोडक्टिविटी कम का हो रहा है, एंड फ्रेट के कारण भी मेरा खर्चा बढ़ जा रहा है, राइट। सो कितना आएगा, F is total purchase cost divided by A, raw material required. So due to losses and all 3 crore 50 lakh divided by 2,40,000, so it is coming to 145.83 और इसका आ रहा है 221195040 divided by 330, sorry 344086, 642.85। ओ एक सेकंड गड़बड़ हो गया, इसको डिवाइड गलत कर दिया। 221195040 डिवाइडेड बाई 3,20,000 इफेक्टिव है ना, तो 691.23। ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टाइप का सम में ना थोड़ा इंफॉर्मेशन थोड़ा एब्सर्ड वे में दिया हो, मतलब थोड़ा कैलकुलेटिव है। जैसे अपने को फ्रेट डायरेक्टली नहीं दिया हुआ है, निकालना पड़ेगा। यहाँ पे अपने को पार्ट ऑफ the truck को भी एक ट्रक मानना है, उसका ध्यान देना पड़ेगा। लॉसेस वाला ट्रीटमेंट, तो हम खरीदा 2.5 लाख, बट 4% और 7% लॉस होने के कारण मेरा इफेक्टिव कॉस्ट पर केजी ज़्यादा है, और यहाँ पे फ्रेट के कारण भी कॉस्ट पर केजी ज़्यादा आ रहा है। Is that fine? अभी पार्ट 2 बहुत सिंपल है। Material X EOQ cannot be, EOQ calculation is basically not required, cannot be तो ठीक है, but EOQ calculation is not required as ordering cost and carrying cost is zero. So any quantity is optimum ordering quantity. Ordering cost तो जीरो में बोल ही देना, फ्रेट लग नहीं रहा है, और कैरिंग कॉस्ट बोलता है कि फैक्ट्री गेट के बाहर में ही अवेलेबल है तो दरकार नहीं है, राइट। जब चाहिएगा जितना चाहिएगा उतना ही मंगाएंगे, तो अपने को चांस ही नहीं है ना, होल्ड करने का सवाल ही नहीं पैदा होता। मटेरियल वाई का we will calculate, annual requirement है मेरा 344086। EOQ हमेशा परचेज क्वांटिटी पे निकलता है, हमेशा याद रखिएगा। Cost per KG 640, O 28,000, CH 15% of 640। RTP में they have done wrong solution, both are different question. Cost per kg निकालना that is something else, try to understand. ये हमको इतना क्वांटिटी खरीदना है, this is the rate, ये मेरा परचेज कॉस्ट आया, right. So this is my effective cost per kg of purchase. अब EOQ निकालना है तो EOQ में तो ऑर्डरिंग कॉस्ट अलग से कंसिडर होता है, right? Part 1 is basically जितना मेरा कंजम्पशन हो रहा है उसका कॉस्ट पर केजी कैसे आ रहा है, तो जो कंज्यूम हो रहा है उसमें लॉसेस भी अकाउंट फॉर करने हैं, फ्रेट भी ऐड करना है, इसलिए मेरा cost per kg is higher than the purchase price. लेकिन पार्ट 2 जो ऑर्डरिंग है that is related to solely purchasing. So purchase quantity हमारा ये है, प्राइस ये लगने वाला है, फ्रेट ये लगने वाला है, होल्डिंग कॉस्ट will be 640 का 15%, how much? 640 का 15%, that comes to 96. Now you put it in formula, 2 into 344086 into 28,000 divided by 96. 344086, 344008 into 28,000 into 2 divided by 96. जो भी आ रहा है इसका रूट करना है हम लोगों को। 344086 into 2 into 20,000 divided by 96, कितना आ रहा है? 14167 kg, 14167 kg. Is that fine? इतना मेरे को एनुअल खरीदना है। कॉस्ट पर केजी हमारा ये है, वो ये है, CH ये है, तो उस हिसाब से अपने को पता चल गया 14,167 kg।
नेक्स्ट अब हम लोग करेंगे answer to question number 2। Question number 2 labour का है, पढ़िए आप लोग। क्वेश्चन में बोला है ADV private limited manufactures a product which requires skill and precision in order in work to get quality products. ठीक है। The company has been experiencing high labour cost due to slow speed of work. तो इनका कंसर्न है स्पीड बढ़ाना है। Now speed को अगर एफिशिएंसी इंक्रीज करना है तो क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। तो ऑब्जेक्टिव क्या है क्वेश्चन का? Objective is increase the speed without compromising the quality of work. आइए, it wants to introduce a bonus scheme but it is indifferent between कौन सा लगाना उसको ये नहीं समझ में आ रहा है। तो जब उसको स्पीड बढ़ाना है और क्वालिटी भी कम नहीं करना है, तो तुम लोग देखा होगा हेल्से में 10 घंटा का काम को अगर 2 घंटा में कर देता तो 8 घंटा सेव होता है, उसका 50% वो ले जाता है। यहीं पे अगर लोअर लगाएंगे, रोवन लगाएंगे तो क्या होगा, 10 घंटा का काम वो 2 घंटा में कंप्लीट किया तो 8 घंटा सेव हुआ, तो उसका जो बोनस रेट होता है that is T by A। इसका मतलब if you do the work faster way तो you will think that more time is save, तो you will get more remuneration. No, getting my point? आपका भले ही 8 घंटा सेव हो रहा है बट आपका bonus rate will be 20%, 2/10। So Rowan speed increase और क्वालिटी चेक दोनों को टेक केयर करता है, राइट। एनीवेज हम लोगों को क्या बोला देखते हैं।
It wants to introduce a bonus scheme but is indifferent between Halsey and Rowan scheme of bonus. For the month of November 2018, the company budgeted for 24,960 hours of work. ठीक है, standard time हो गया. Workers are paid 80 per hour. Fine enough. Suggest the bonus scheme where the time taken in percentage to time allowed. पहला केस में टाइम सेव्ड है ही नहीं, दूसरा केस में 25%, तीसरा में 50। Okay fine. So basically 4 है और 4 मतलब 8 कैलकुलेशन अपने को दिखाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग हेल्से का करते हैं case 1 2 3 4, standard time 24,960 hour, 24,960 hour, 24,960 hour, 24,960 hour, T 100% of time allowed पहला केस में, तो 24,960 आवर, इसमें 75% तो 18,720 घंटा, इसमें 12,480 घंटा, इसमें 6,240 घंटा। Is that fine? Guaranteed wages, that is T into R, right? तो 646240 into 80, 499200, 998400, 1996800, 1497600. Bonus, total earning, right, और अर्निंग पर आवर। तो पहला केस में बोनस कुछ नहीं है क्योंकि A minus T is 0। दूसरा केस में A minus T will be 6240, उसका 50% जो भी आएगा इंटू 80, 249600, तो this plus 1497600, 17,47,200। Now earning per hour जो भी आ रहा है 17,47,200, इसको डिवाइड करेंगे टी से, TE by T से डिवाइड होता है, पता है ना आप लोगों को, राइट। टी से डिवाइड करते तो 17,47,200 divided by 18720, so that comes to 93.33। अच्छा, पहला केस में वही आ जाएगा, बोनस नहीं है तो 1996800, तो इन that case मेरा ये आएगा 80। ठीक है, आइए next up we have A minus T will be 12480 का 50% into 80, 4499200, 499200 जो भी आ रहा है उसमें प्लस कर दो 998400, तो ये आएगा 1497600, जो भी आ रहा है उसको डिवाइड कर दो 12,480 घंटे से। So here it will be like 120 rupees an hour. Last but not the least, 18720 into 50% into 80. So it is like 748800, जो भी आ रहा है उसमें 499200 प्लस कर दो, so it will be 12,48,000, जो भी आ रहा है उसको डिवाइड कर दो 6240 से, तो पूरा 200 आ रहा है। तो you can see that as the speed of the work increases, मेरा earning per hour under Halsey is also increasing at a faster rate, right? But 100 घंटा का काम अगर 25 घंटा में तुम कर रहे हो, जैसे last case, case 4, your earnings are getting doubled, but the quality of the product also needs to be ensured कि वो गिरे नहीं, राइट। सेम कैलकुलेशन हम लोग करेंगे। यहाँ पे बोनस का फॉर्मूला सबको पता है, half into A minus T into R, right. This same calculation we will do for Rowan plan.
So we have case 1 2 3 4, then we have A 24960, 24960, 24960, 24960. We have T 24960, 18720, 12480, 6240. Then we have guaranteed wages 1996800, 1497600, 998400, 499200. Then we have bonus. In the first case it is nil, right? Now first of all, A minus T. A minus T will be 6240 into T by A is 75%, क्योंकि क्वेश्चन में वही दिया हुआ है, into 75%, right? So 4680 into 80, so you have 374400. So your total earning will be whatever you have got plus 1497400, sorry 1497600. So you have 18,72,000. जो भी आ रहा है उसको divide कर दो 1872. So it is coming to 100. This will be 80 only, right? यहाँ पे 1996 800, right? Now यहाँ पे time taken, right? यहाँ पे time taken to time allowed is 50%. So यहाँ पे दोनों ही प्लान में indifferent होंगे हम लोग. At this point we will be indifferent to both the situations, ठीक है? दोनों केसेस में हम लोग indifferent होंगे. At this point we will be indifferent to both the situations. तो दोनों का आंसर सेम आएगा, जस्ट कॉपी कर लो. मैंने आपको बताया था at 50% and time taken is half of time allowed, यहाँ पे भी वही है, this is 50% case. तो Halsey Rowan will be indifferent. 499200, 1497600, and this will be 120.
Last case, you have ample time saved, but your percentage will be 25% now. So you have saved 18,720 hour, but the bonus rate will be 25% into 80. So you get 374400, जो भी आ रहा है उसमें प्लस करेंगे 499200, so you get 8,73,600. Whatever you are getting, just divided by 6240, so that comes to 140. So can you see, जब time save ज़्यादा है तो under Rowan plan the worker is getting less earning per hour, because यहाँ पे bonus rate को बहुत कम कर दिया गया है। तो अगर speed without compromising the quality है तो I will always say you to go for Rowan plan, because that gives a check on the quality. जितना जल्दी खत्म करना करो कोई प्रॉब्लम नहीं है, but your bonus rate will be low. तो वर्कर को क्या लगेगा, जैसे तो if you see 75% case, case 2, when time saved is less, तो you are getting high rate as bonus rate ना, तो उसमें केस 2 में हैल्से में you are getting more better result, 100 per hour, right. तो अपने को तो खाली निकालने बोला है, ऐसे कर करके निकाल देंगे। आरटीपी में दोनों पैरेलली किया हुआ है, so that also can you do, but वो थोड़ा लंबा फॉर्मेट हो जाएगा। सो ये ठीक है, और अपने लिख देंगे कि Halsey plan absolutely takes care of speed increase as well as check on the quality, because if you speed increase the speed without checking on quality, so in that case you will be paid at a low rate, your incentive will be at low rate. So लोग क्या करेंगे, बहुत लेट से भी नहीं करेंगे, बहुत जल्दी भी कंप्लीट नहीं करेंगे, moderately they will try to get the work done. Okay, right. So next we have answer to question number 3. Answer to, बहुत सोच समझ के करना है, राइट। क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो treatment of over oblique under absorption, याद है डिफेक्टिव प्लानिंग के कारण होता है तो कॉस्टिंग पीएल में डालते हैं और बाकी का normal cost increase supplementary rate माना जाता है। तो PLR limited manufactures a single product and recovers overhead by adopting a single blanket rate based on machine hour, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप है machine hour rate will be Budgeted overhead cost by budgeted machine hour, that comes to 50,40,000 divided by 6000 घंटा। करो भैया, 50,40,000 divided by 6000 घंटा, 840 per hour. This is step 1. What is step 2? Overhead absorbed, that is actual machine hour minus, sorry, actual machine hour into budgeted rate और MHR। Budgeted rate को हम लोग MHR बोलते हैं। सो क्वेश्चन में बोल दिया है मशीन आवर्स, नीचे देखो लिखा हुआ machine hours actually work 3000 hours. So 3000 hours के हिसाब से 840 is my recovery rate, right? So that comes to 840 into 3000, it is coming to 25,20,000। ठीक है। नाउ बहुत बार हम लोग देखें कि ओवरहेड में गलती से लेबर का खर्चा इंक्लूड हो जाता है, तो we have to calculate actual overhead incurred, that too for the current year, right? तो क्वेश्चन में क्या लिखा है, 34,08,000, इसमें गलती से paid as court order, right? तो this is not an overhead, minus पिछले साल का खर्चा है, ये हमारा ओवरहेड नहीं है। वर्कर्स लोग को जो पेमेंट किया that is not an overhead. Then obsolete stores वगैरह ये भी हमारा ओवरहेड नहीं है। तो कितना आ रहा है हमारा ओवरहेड, 34,08,000 में से 4.5 लाख माइनस करेंगे, 1 लाख माइनस करेंगे, 420 माइनस करेंगे और भी बहुत सारा चीज़ माइनस करेंगे, तो 24,02,000 आएगा। Step 4, under oblique over absorption, is equals to actual overhead incurred minus overhead absorbed. हम लोग इस टाइप का सम्स बहुत देखा है, हमारे बुक में है इस टाइप का सम्स कि ओवरहेड में खाली ओवरहेड लिया जाता है, पिछले साल का खर्चा नहीं लिया जाता, स्टोर रिटर्न ऑफ नहीं लिया जाता, कोई भी लेबर पेमेंट नहीं लिया जाएगा, right. So actual is 24,02,000 minus 25,20,000, so that comes to 1,18,000 negative. So this clearly means over absorption, right? इसको क्या बोलते हैं अपने? Over absorption, right? अभी इसका ट्रीटमेंट करना है हम लोगों को। स्टेप नंबर 5 में यही पूछा है हम लोगों को, राइट। क्वेश्चन में लिखा है 40% डिफेक्टिव प्लानिंग के कारण है, बाकी का normal cost increase, under over absorption आ गया। फिर उसका ट्रीटमेंट बताना है और ये अप्रोप्रिएट करना है, ठीक है, कर लेंगे। अच्छा, फिनिश प्रोडक्ट प्रोडक्शन वाला बोल रहा है 1.10, कितना 1.10। WIP बोल रहा है 80,000 जो कि 50% कंप्लीट है, तो इक्विवेलेंट 40,000 लेंगे। अच्छा, so step 5, treatment of over absorption.
কত ভাড়া নিল? হয়ে গেল 45 এ। কেন? Due to defective planning 1,18,000 का 40% कितना होता है? That is due to defective planning 1,18,000 का 40%, that is rupees 47,200 credited to costing PL, क्योंकि इसका ट्रीटमेंट जो भी डिफेक्टिव प्लानिंग के कारण होता है उसको कॉस्टिंग पीएल में ही डालते हैं। और नॉर्मल कॉस्ट इंक्रीज अगर है तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं सप्लीमेंटरी रेट, ठीक है। तो बैलेंस कितना बचा? 1,18,000 का 60% डिवाइडेड बाई, राइट, प्रोडक्शन 1.10 है प्लस 80,000 का 50%, so that comes to how much? बोलिए, 1,18,000 का 60%, 70,800 divided by 1.5 lakh, that comes to 0.427 per unit.
ठीक है, अभी हम लोगों को क्या करना है बोलो? 0.427 आया ना, तो adjusted with COGS closing finish goods, तो प्रोडक्शन में 90,000 बिका है तो 20,000 क्लोजिंग फिनिश गुड्स, और क्लोजिंग WIP का इक्विवेलेंट 40,000 है। बताइए कितना आएगा? 42,480 9440 18880, तो टोटल आ गया 118,000। So this is the overall treatment of over recovery, right? Over recovery का this is the overall treatment. ठीक है, Is that fine? Next, activity based costing का समय, ठीक है, हो जाएगा, ऐसा बात नहीं है। So answer to question number 4. SMP Private Limited manufactures 3 products using 3 different machines. At present, the overheads are charged to product using labor hours. একটু পরে, এখন টাইপিং যেটা দিয়েছে স্যার সেটা করে নাও, যে টাইপিংটা দিয়েছে না সেটা করে নাও। হ্যাঁ ঠিক আছে বেশ। SMP Private Limited manufactures 3 products using 3 different machines. At present, overheads are charged to product using labor hours. At present, overheads are charged to products using labor hours. Following statement for the month of September 2019. Absorption costing के हिसाब से बनाया ये लोग, ठीक है। प्रोडक्शन यूनिट दे दिया, म्यूजिक मशीन A B C, ठीक है। मटेरियल कॉस्ट दे दिया, वेजेस पर आवर दे दिया। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, प्रोडक्ट ए बनाने में अगर 80 रुपया पर आवर है तो प्रोडक्ट ए बनाने में 3 घंटा लग रहा है, बी बनाने में 5 घंटा लग रहा है, है ना, और सी बनाने में 7 घंटा लग रहा है। यस और नो? और ओवरहेड भी उतना ही है, इसका मतलब overhead per labour hour is 80।
Overhead per labour hour is 80. Total cost दे दिया, सेलिंग प्राइस दे दिया है, ठीक है। Additional information is available relating to overhead cost driver. <coughs> Machine total 600, purchase order 2400, number of customer 8000. Actual production and budgeted production for the month is same. Workers are paid at the rate standard rate, that is 80 जो दिया हुआ है ऊपर में। Total overhead का 30% is related to machine setups, 30% is related to customer order, balance is related to material handling. ठीक है। Now they have told us to calculate overhead cost per unit using activity based costing and determine the selling price of each product based on activity based costing with the same markup on cost. Okay, ठीक है। तो सबसे पहले you have to do basic things. क्या करना है हम लोगों को? नोट नंबर 1 में ध्यान दो, product X Y Z, labour hour required per unit 240 divided by 80, 3 hour, 80 रुपये वेज रेट दिया है ना, तो 240 रुपये लेबर कॉस्ट डिवाइड बाई, हाँ, इसमें 5 घंटा, इसमें 7 घंटा, तो टोटल लेबर our क्या आएगा? पहले प्रोडक्शन लिख लो। Production is how much? 45,000 units, 52,500 units, 30,000 units.
1,35,000 hours, 262,500 hours, 2,10,000 घंटा। तो उस हिसाब से मेरे को बताइए कितना आने वाला है? 6,07,500 घंटा। अच्छा, ओवरहेड एब्जॉर्प्शन रेट अगर देखेंगे आप लोग तो 240 by 3 hour, 400 by 5 hour और 560 by 7 hour, that comes to 80 per hour. Therefore total budgeted overhead 6,07,500 घंटा इंटू 80 कर देंगे तो कितना आएगा? 6,07,500 into 80, wow, it comes to 4 crore 86 lakh, 4 crore 86 lakh. Done. 4 crore 86 lakh. Is that fine everyone? अभी एक चीज अपने को और निकालना है, मार्कअप निकाल लो। Note 2, percentage of markup. जैसे जीपी परसेंटेज ऑन सेल होता है, मार्कअप हमेशा ऑन कॉस्ट पे होता है, क्योंकि ये सेम मार्कअप हम लोग को यूज करना है, राइट। तो कितना बोला है, ध्यान से देखिएगा सारा प्रोडक्ट के लिए।
बोला है एक्स का अगर करेंगे 1037.5 minus 830 by 830 into 100, Y का 1575 minus 1260 by 1912.5 minus 1530। ठीक है, तो मार्कअप 25% ऑन कॉस्ट आ गया, राइट। तो having calculated the budgeted overhead, ये हमारा आ गया। अभी अपने को करना क्या है, बहुत सिंपल सा चीज़ है, कॉस्ट पर ड्राइवर निकालना है। तो उसके लिए सबसे पहला हो गया एक्टिविटी, उसके बाद हो गया कॉस्ट पुल, उसके बाद हो गया कॉस्ट ड्राइवर, उसके बाद हो गया नंबर ऑफ ड्राइवर, उसके बाद हो गया कॉस्ट पर ड्राइवर। एकदम ये सब ना पूरा रटा हुआ होना चाहिए आप लोगों को, राइट। इसमें कुछ है नहीं, फटाफट फटाफट करते जाएंगे, एक के बाद एक, हमारा काम होता जाएगा, राइट। सो एक्टिविटी में लाइन से बताइए कौन कौन से एक्टिविटी है, देख के बताइए। एक है मशीन सेटअप, ठीक है, मशीन सेटअप, एक है परचेज ऑर्डर रिलेटेड, और एक है कस्टमर रिलेटेड, ये पीओ रिलेटेड।
48 crore 6 lakh, 30% machine setup, 30% customer, 30 40 30, 48 crore 6 lakh का 0.3, 1 crore 45 lakh 80। Number of setup, तो सेटअप का नंबर है 600, right. Number of PO, PO का नंबर है 2400। नंबर ऑफ कस्टमर नंबर्स है 8000, है ना? Is that fine? So it is like जो भी आ रहा है उसको डिवाइड करेंगे 2400 से, सो 8100 पर ऑर्डर, ठीक है। Is that fine? 24,300 per setup, 1822.50 per customer. Is that fine?
आइए, so now overhead allocation X Y Z, machine setup कितना है? 2 24,300। आइए 24,300 इंटू 40, 9,72,000, ये इंटू 400 है तो 97,20,000, 38,88,000। PO related है हमारा 8,100 पर PO, 8,100 पर PO, तो ये होगा 400 इंटू 8,100, 32,40,000, 64,80,000, 97,20,000। ठीक है। कस्टमर रिलेटेड 1822.50 जो भी आ रहा है इंटू 1000, तो 18,22,500, जो भी आ रहा है इंटू 2200, 1822.5 इंटू 2200, तो 40,09,500, 87,48,000, 9720 plus 9720, 2,81,88,000। Units produced कितना है इधर में? 30,000।
तो ओवरहेड कॉस्ट पर यूनिट जो भी आ रहा है उसको डिवाइड कर देंगे 30,000 से, तो 939.60। Next 38,88,000, 64,80,000, it's coming to 1,43,77,500. 52,500 units, 273.86, 6034500 divided by कितना यूनिट्स है, 45,000 units. Is that fine? ठीक है, ठीक है, দেখছি করো।
Direct material cost, direct labour cost, overhead cost 134.10, 273.86, 939.60, 240, 400, 560। Material cost कितना कितना आ रहा है? 350, 460, 410। So cost per unit will be 724.10 plus 25% on cost, right. इसमें सेलिंग प्राइस निकालने बोला, मार्कअप वही रखने बोला, हम लोग ऑलरेडी परसेंटेज में निकाल चुके हैं। ये तो ऐसे ही आता है ना, कॉस्ट पर ड्राइवर आ गया, अब ऑन the basis of जिसका जितना है, राइट, उस हिसाब से यहाँ पे आ जाएगा खर्चा, राइट। तो 25% ऑन कॉस्ट जो भी आ रहा है इसका 0.25, 181.025 plus 724.1, 905.125। Next 860 plus 273.86, 1133.86, right. जो भी आ रहा है इसका 0.25, 283.46, जो भी आ रहा है प्लस 1133.86, 1417.32, 410 plus 560 plus 1909.6, 477.40, 2387. Is that fine? बोलो। एब्जॉर्प्शन का दिया था, उसे हम लोग टोटल ओवरहेड निकाल लिया और मार्कअप ऑन कॉस्ट निकाल लिया। एक्टिविटी में कॉस्ट पुल अलग अलग दिया हुआ है, 30%, 30%, 40%, कॉस्ट पुल अप करके कॉस्ट को निकाला। पूरा स्टेप बाय स्टेप, कुछ नहीं करना। कॉस्ट पर ड्राइवर आया, फिर प्रोडक्ट वाइज ओवरहेड आ गया, फिर ओवरहेड कॉस्ट पर यूनिट आ गया, मटेरियल लेबर बीइंग सेम, उसमें ओवरहेड कॉस्ट पर यूनिट जोड़ दिया, टोटल कॉस्ट आ गया, उसमें मार्कअप परसेंटेज जोड़ के मेरा सेलिंग प्राइस आ गया। ठीक है।